हमारी NCERT सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं chapter seventh of six class science N C E R T. तो आज हम पढ़ने वाले हैं getting to know about plants. आज हम जानने वाले हैं पौधों के बारे में, प्लांट्स के बारे में, male and female parts of the plant के बारे में, और भी बहुत सारी चीजें हम स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम बेसिक क्लासिफिकेशन समझते हैं कि हम कैसे डिवाइड करते हैं प्लांट्स को। आपने देखा होगा तीन तरीके से क्लासिफाई करते हैं प्लांट्स को। कुछ जिनको हम Herbs कहते हैं इंग्लिश में, कुछ जिनको हम Shrubs कहते हैं, और फाइनली ट्रीज। हम आइडेंटिफिकेशन समझते हैं कि हम किस तरीके से देखकर पहचान सकते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे तो ये जो प्लांट होता है ये थोड़ा हरा होगा और इसके साथ इसकी जो Stem होगी वो काफी टेंडर होगी, काफी नाजुक होगी। नाजुक होगी अगर Stem तो आप समझते हैं अगर बेस कमजोर है तो उसकी हाइट ज्यादा नहीं बढ़ा सकते आप किसी भी सिस्टम की। उसी तरीके से इसकी हाइट ज्यादा नहीं होगी क्योंकि इसकी जो Stem है वो काफी टेंडर है, काफी नाजुक है। तो आप समझ सकते हैं उनकी हाइट जो होगी वो छोटी होगी और इसके साथ बहुत सारी ब्रांचेज होंगी जो हॉरिजॉन्टली एक्सपेंड करेंगी। तो ये इंपॉर्टेंट फीचर है आइडेंटिफाई करने का कि ये हर्ब है या श्रब है या फिर ट्रीज है। तो हमने हर्ब समझ लिए, टेंडर स्टेम्स, साथ में शॉर्ट हाइट और एक्सपेंशन ऑफ ब्रांचेज हॉरिजॉन्टली और बहुत सारी ब्रांचेज होंगी। अब हम डिस्कस करते हैं श्रब्स के बारे में। वो प्लांट जो ब्रांचेस डेवलप कर लेते हैं अपनी Stem के पास में, उनको हम श्रब्स कहते हैं। ये जो स्टेम्स जो डेवलप की जाती हैं ब्रांचेस के पास, ये हार्ड तो होती हैं लेकिन ज्यादा मोटी नहीं होती और इसकी वजह से उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो इतना ज्यादा वेट कैरी करने के लिए इफेक्टिव नहीं होता और इनकी भी हाइट कंपेयर टू ट्रीज काफी कम रहेगी और इनका भी एक्सपेंशन या फिर ये ज्यादा बुशी रहते हैं। तो Herbs और श्रब्स दोनों की क्वालिटी है वो बुशी रहेंगे, लेकिन Herbs की हाइट जो है वो बहुत ज्यादा कम होती है कंपैरिजन टू श्रब्स। अब हम बात करें ट्रीज की, तो जो पौधे या जो प्लांट्स बहुत ज्यादा लंबे होते हैं और इसके साथ काफी मोटी और काफी थिक और हार्ड उनकी Stem होती है, उनको हम ट्रीज कहते हैं। ट्रीज आप बहुत सिंपली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, चाहे नीम का पौधा देखें आप, नीम का ट्री देखें आप, या फिर आप बनियन ट्री देखें, बहुत सारे ऐसे ट्रीज हैं, आप देख के समझ जाएंगे कि this is a tree, this is a shrub and this is a herb. उसके साथ देखें आप तो जो ब्रांचेज होती हैं वो अपर पार्ट में होंगी, काफी ऊंचाई में उसकी ब्रांचेज होती हैं और ग्राउंड से उसकी हाइट काफी ज्यादा होती है। तो अगर हम सिंपली ट्री को समझने का कोशिश करें depending on the given description, तो हमें समझ में आएगा कि ये इस तरीके से थिक Stem होगी उसकी और जो हार्ड भी होगी और उसकी जो ब्रांचेज हैं वो ऊपर अबव the ground काफी ऊपर की तरफ ग्रो करना चालू करेंगे। तो ये आपका ट्री ऐसे फॉर्म होगा और इसके ऊपर उसका जो थिन ग्रीन कवर होगा वो होगा जो उसकी लीव्स होगी। एक और बात है जो हम समझते हैं, उसको हम कहते हैं खरपतवार। हिंदी में खरपतवार, इंग्लिश में हम कहते हैं उसको वीड। वीड्स कुछ ऐसे अनवांटेड प्लांट्स होते हैं जो आपके, अगर आप क्रॉप्स उगा रहे हैं, कहीं आप फार्मिंग कर रहे हैं, वहां पे जो अनवांटेड प्लांट्स उगाते हैं और जो न्यूट्रिशन ले लेते हैं जो आपके मेजर क्रॉप है उसका, उनको हम वीड्स कहते हैं। यहाँ पर मैं श्रब्स की बात कर रहा था, ये आप देखिए ये हर्ब का डायग्राम है या फिर हर्ब हर्ब का एक एग्जाम्पल है, यहाँ पर श्रब्स और ये एक ट्री का एग्जाम्पल है।
इसके बाद एक और कैटेगरी आती है जिसको हम कहते हैं क्रीपर्स एंड क्लाइंबर्स। अब क्रीपर से आपको समझ में आ रहा हो, क्रीप करने का मतलब क्या होता है, रेंगना, और क्लाइंबर, क्लाइंब का मतलब होता है चढ़ना। तो आपको इनके नामों से ही समझ में आ रहा है, जो क्रीपर्स हैं वो रेंगेंगे और जमीन पे ही फैल जाते हैं, क्योंकि ये काफी कमजोर होती है Stem. मैंने आपको बताया Stem अगर कमजोर होगी तो हाइट उनकी ज्यादा नहीं बढ़ पाएगी। अगर उनकी हाइट ज्यादा नहीं बढ़ पाएगी, स्ट्रेंथ ज्यादा नहीं होने की वजह से ज्यादा वेट कैरी नहीं कर पाएंगे, तो वो ग्राउंड पे ही स्प्रेड हो जाएंगे। जैसा क्रीप करते हैं, जो रेंगने जैसे होता है, उसी तरीके के प्रोसेस से जो प्लांट की ग्रोथ होगी वो ग्राउंड पे ही होगी। जो क्लाइंबर्स होते हैं दूसरी तरफ, वो क्लाइंब करते हैं, किसी भी चीज का सपोर्ट अगर उनको मिल जाए, कोई स्ट्रॉन्ग ट्री है अगर उनके बाजू में, या फिर कोई बिल्डिंग है, जैसे आपने मनी प्लांट देखा है, या भी और भी बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं जो क्रीप करते हैं और धीरे धीरे वो ऊपर चढ़ जाते हैं, उनको हम क्लाइंबर्स कहते हैं। जो किसी के एक प्लांट के या किसी भी चीज के सपोर्ट से वो ऊपर क्लाइंब करें, they are called climbers. तो आपको क्रीपर और क्लाइंबर्स यहाँ पे समझ में आ गए होंगे। अब हम बात करते हैं पर्टिकुलरली पार्ट्स ऑफ प्लांट्स की, और इसमें हम बात करेंगे स्पेसिफिकली लीव्स की। तो आप लीव्स को देखें तो जो Stem होती है उसके एंड पे लीव्स होती हैं। आपने चाय की पत्ती देखी होगी, नीम की पत्ती देखी होगी, बनियन ट्री की पत्ती देखी होगी, उन सब में हमें यह समझ में आता है जो Stem है, Stem के पास से ही लीव निकलती है। जो ब्रांचेस होती हैं, बड्स होती हैं, वो सारी चीजें आप देखेंगे ये Stem के एंड से ही निकलती हैं। फ्रूट्स भी। यहाँ एक इंपॉर्टेंट बात यह समझने वाली है कि जो वाटर है Stem से होके, Stem से मूव करके वो पहुंचता है लीव्स तक। लीव्स को आप कह सकते हैं फूड प्रोडक्शन या किचन ऑफ the plant. यहीं पे खाना बनता है पूरे प्लांट्स के लिए। जितनी सारी लीव्स हैं ये खाना बनाती है और प्लांट को एनर्जी प्रोवाइड करने का काम ये लीव्स करती है। जो रिसोर्सेज चाहिए, चाहे न्यूट्रिशन या वाटर, वो आपके Stem के थ्रू पहुंचता है। हम यहाँ डायग्राम में समझे तो ये जो ऊपर का सरफेस होता है इसको आप लैमिना कहते हैं। ये जो कनेक्टिंग सरफेस है, ये जो ये चीज है जो आपके Stem से कनेक्ट कर रही है Leaf को, इसको आप पिटियोल कहते हैं, और ये जो है वो आपकी Stem. अब एक और बात समझने वाली है, ये जो आप Leaf देख रहे हैं इसमें ये वेन्स हैं इस तरीके की, ये जो लाइंस जैसी दी हैं आपको वो आपकी वेन्स हैं। और वेन्स में जो ये इंपॉर्टेंट है आपकी मिड सेक्शन वाली, जो सबसे बीच में है, उसको आप मिडरिब कहते हैं। साइड वाली को वेन्स, सेंटर वाले को मिडरिब कहते हैं। अब इन वेन्स का भी एक पर्टिकुलर डिजाइन होता है और उस डिजाइन की वजह से उनको क्लासिफाई किया जाता है। जैसे जो डिजाइन यहाँ वेन्स बना रही है उसको आप कह देंगे Leaf वेनेशन। ये शब्द आपको याद रखना है, Leaf वेनेशन जो है, जो डिजाइन वेन्स बना रही है Leaf के ऊपर, that is called leaf venation. और Leaf वेनेशन भी दो प्रकार का होता है। एक होता है रेटिकुलेट, जिसमें आप देखेंगे दोनों तरफ वेन्स एक ही जैसी होंगी। यहाँ पर जैसे मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे भी वेन्स एक ही जैसी है, ये देखिए। तो जब ये एक जैसी वेन्स होंगी उसको आप रेटिकुलेट कहेंगे। और एक और दूसरा जो वेनेशन है या वेन का डिजाइन है उसको आप कहते हैं पैरेलल वेनेशन। जो ग्रासेस में आपको देखने मिलेगा कि इस तरीके से जो वेन्स है वो पैरेलल चलती है मिडरिब के, या फिर एक दूसरे के पैरेलल होती है। ग्रासेस में आप देखते हैं उसमें भी वेन्स पैरेलल चलती है, तो उसको आप कहेंगे पैरेलल वेनेशन। तो दो तरीके से Leaf वेनेशन आप पढ़ सकते हैं। एक है रेटिकुलेट, जिसमें दोनों तरफ मिडरिब के इक्वल होते हैं नंबर ऑफ वेन्स, दूसरी तरफ पैरेलल वेनेशन में पैरेलल होंगी वेन्स एक दूसरे के। तो ये क्लासिफिकेशन हो गया आपका on the basis of design of leaf. अब हम एक और इंपॉर्टेंट प्रोसेस की बात करते हैं, वो है ट्रांसपिरेशन। जैसा मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताया कि जो Stem है, Stem का काम है खाना, या फिर मेरा कहने का मतलब है वाटर और न्यूट्रिशंस को Leaf तक पहुंचाना, और Leaf उन चीजों से बनाने वाली है खाना, उस प्रोसेस को हम फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो अगर ये एक्सेस ऑफ वाटर आता है या फिर जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ वाटर है उससे ज्यादा हो जाए, तो फिर वाटर वाटर वेपर के फॉर्म में, वेपर्स के फॉर्म में लीव्स के जो पोर्स हैं उससे बाहर निकल जाता है, और जब वो बाहर निकलता है वेपर के फॉर्म में, उसको आप ट्रांसपिरेशन कहते हैं। The process of water coming out of leaves from the leaf pores in the form of vapour is called transpiration. Transpiration के बाद अब हम समझ लेते हैं कि ये खाना कैसे बनता है। हमें जरूरी है समझना how does plant cook its food, ये खाना कैसे बनाया जाता है। अब आपको रॉ मटेरियल्स पता है जो हमें कहाँ से मिलते हैं, Stem से। Stem से हमें वाटर और न्यूट्रिशन मिलता है, मेनली हम इसको वाटर ही मान लेते हैं, और वाटर में ही जो डिजॉल्व सॉल्ट्स होते हैं। तो वाटर आपके Leaf तक पहुंचेगा। यहाँ पर Leaf का काम शुरू होता है। Leaf क्या करने वाला है, leaf water as well as carbon dioxide के साथ मिलकर फूड बनाने का प्रक्रिया चालू करेगा। इसमें एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो काम करता है सनलाइट की प्रेजेंस में, वो आपका इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है ग्रीन कलर्ड सब्सटेंस, जिसका नाम है क्लोरोफिल। ये क्लोरोफिल लीव्स में प्रेजेंट होता है और जैसे ही वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ ये रिएक्ट करता है, ये पूरा प्रोसेस चलता है, उससे आपका खाना बनेगा। या फूड जो है वो अल्टीमेटली फूड प्रिपेयर करता है और पूरी बॉडी में या जो प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स हैं उस तक पहुंचाता है और वहां पे स्टोर कर देता है। और इसका जो रिएक्शन में बाय प्रोडक्ट है, देखिए मैं रिएक्शन आपको लिख के समझाता हूं। आप यहाँ देखिए सी ओ टू है और यहाँ आपका वाटर है, ये दोनों चीजें लगेंगी खाना बनाने के लिए, और फाइनल जो एंड आएगा उसमें आपका ऑक्सीजन बाहर एमिट होगा और उसके साथ जो एनर्जी जनरेट हो रही है या जो फूड बन रहा है वो बाहर होगा। तो यहाँ पर इसीलिए हम कहते हैं कि पेड़ लगाना जरूरी, क्योंकि ये पेड़ों से ऑक्सीजन बाहर आती है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब हम बात कर लेते हैं रूट्स के टाइप्स की। तो दो टाइप की रूट्स होती हैं। पहली रूट है टैप रूट। टैप रूट के मैं कुछ एग्जांपल्स आपको बता दूं ताकि आप अच्छे से समझ पाए। तो पहला एग्जांपल है कैरेट, गाजर जो है वो काफी अच्छा एग्जांपल है समझने के लिए टैप रूट का। टर्निप, शलगम, बीट रूट जिसके बारे में हमने डिस्कस किया है पहले भी, उसके साथ रेडिश जो मूली होती है वो भी बहुत अच्छा एग्जाम्पल है टैप रूट्स का। इसके बाद फाइबर फाइब्रस रूट्स जो होती हैं उनकी बात करते हैं। तो मैं उनका एग्जाम्पल देता हूं, उसके बाद आप पिक्चराइज भी कर पाएंगे। तो आप देखिए पाइन जो ट्री होता है या फिर ग्रासेस हैं आपकी, या फिर आप देखिए बनाना ट्री, उसमें इस तरीके से फाइब्रस रूट्स होंगी, काफी हेयरी बुशी तरीके का ये चीजें होंगी। यहाँ पर आप देखेंगे टैप रूट्स में तो एक आपको एक कॉमन रूट देखने मिल जाएगी और उसके आजू बाजू आपको ये सब्सिडरी रूट्स मिलेंगी। लेकिन फाइब्रस रूट्स में कोई मेजर रूट नहीं दिखेगी आपको, सब ऐसे बुशी तरीके से फैली हुई, हेयरी तरीके से फैली हुई आपको नजर आएंगी। इसमें कोई एक कॉमन रूट नहीं होती है, एक सेंट्रल रूट नहीं होगी। लेकिन आप टैप रूट में देखेंगे तो एक सेंट्रल रूट होगी। अगर मैं आपको डायग्राम के द्वारा समझाने का प्रयास करूं तो यहाँ पर अगर हमारा टर्निप है जिसको हम शलगम कहते हैं, इस प्रकार से वो एक टैप रूट फॉर्म कर लेगा और उसकी बहुत सारे आसपास के रूट्स होंगे जो फाइबर जो वाटर को एब्जॉर्ब करेंगे और ऊपर इसकी लीव्स होंगी। तो इस तरीके से ये पूरा डिजाइन दिखेगा आपको। ये आपका टैप रूट का एग्जाम्पल मैंने बताया बाय ड्रॉइंग टर्निप। तो आपको समझ में आ गया होगा, टैप रूट में एक सेंट्रल रूट होगी और उसके साथ स्मॉल रूट्स कनेक्टेड होंगी जिनको आप लैटरल रूट्स कहते हैं। अगर ये आपकी मेजर रूट है, ये टैप रूट है, तो इसके साथ जो छोटी छोटी रूट्स हैं वो लैटरल रूट्स हो गई। और जो फाइबरस रूट्स हैं उसमें एक पर्टिकुलर मेन रूट नहीं होती है, उसमें हर रूट एक जैसी होती है, सिमिलर होती है, और इसीलिए उसको आप फाइबरस रूट्स कहते हैं, जिसके एग्जाम्पल है pine, banana as well as different kind of grasses. अब हम आते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन पे। प्लांट का बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है Flower. हमने Leaf डिस्कस कर लिया, हमने रूट्स डिस्कस कर ली, Stem के बारे में भी हमने फंक्शन जान लिया थोड़ा बहुत। अब हम बात करेंगे Flower के बारे में। तो Flower में दो हिस्से होते हैं, एक होता है बड और दूसरा होता है Flower. तो ये जो पोर्शन है इसको आप बड कहते हैं और ये जो है ये पूरा Flower है। अब जो Flower है उसमें हमें दो चीजें समझनी पड़ती हैं, एक तो मेल पार्ट और दूसरा फीमेल पार्ट। तो मेल पार्ट अगर हम पढ़ें तो वो एक है एंथर, दूसरा फिलामेंट और एक है स्टेमिन। ये तीनों मिलके स्टेमिन के अंडर में ही, या आप कहें स्टेमिन जो है वो मेन पार्ट है, उसके अंदर में एंथर और फिलामेंट आते हैं। उसी तरीके से जब फीमेल पार्ट की बात करें तो जो पिस्टल है, पिस्टल के अंडर आएंगे स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरीज और ओवरीज के अंदर होते हैं ओव्यूल्स। तो ये आपको पता चल गया होगा जो फीमेल पार्ट्स है। मैं एक बार और दोहराता हूं, पिस्टल के अंदर स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी, और ओवरी के अंदर आपको ओव्यूल्स मिलेंगे। आप चारों भी गिन सकते हैं या फिर ओवरी और ओवरी के अंदर ओव्यूल्स। उसी तरीके से जो मेल पार्ट है वो है स्टेमिन, स्टेमिन के अंदर आपको एंथर और फिलामेंट मिलेगा। और यहीं से जो पोलन ग्रेन्स है वो यहाँ एंथर से निकलकर स्टिग्मा में जाते हैं और स्टिग्मा के अंदर जाके यहाँ जब अंदर एंटर करेंगे तो यहाँ ओवरी के साथ जाके वो फर्टिलाइज होते हैं और ये जो फ्रूट है, ये जो Flower है, फिर ये फ्रूट में कन्वर्ट हो जाता है। ये जो इसका नीचे का जो पोर्शन है जिसको आप स्टॉक कहते हैं, इसको पेडिकल कहते हैं या पेडिसल कहते हैं। यहाँ का जो सेंटर है, यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ पे ओवरी है, यहाँ पे आप पोलन ग्रेन्स को रिसीव करने वाले हैं, इसीलिए इसको आप रिसेप्टिकल कह सकते हैं। ये एरिया है जो इसको होल्ड करके रखता है आपके ओवरी को। ये जो नीचे की पत्तियां, आपने भी अगर आप गुलाब का फूल भी देखेंगे या कोई भी फूल, जो हरी कलर की नीचे की तरफ की जो पत्तियां होती हैं उसको सेपल कहेंगे, और जो रेड कलर की जो पत्तियां हैं, अगर हम रोज की बात करें तो वो पेटल कहेंगे। तो पेटल और सेपल आपको समझ में आ गया होगा। आप चाहें तो एक फूल लेके उसको आप एग्जामिन कर सकते हैं, उससे आपको और ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी कि मेल पार्ट्स क्या हैं, फीमेल पार्ट्स क्या हैं, क्योंकि इस किताब में भी काफी ऐसी एक्सरसाइजेस, ऐसी एक्टिविटीज दी हैं बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। तो मैंने आपको समझा दी है मेल और फीमेल पार्ट्स। फीमेल पार्ट्स में आपके पर्टिकुलरली स्टिग्मा, स्टाइल और ओवरी आएंगे, और जो मेल, मेल पार्ट है उसमें स्टेमन, एंथर एंड फिलामेंट आएंगे।
तो ये था हमारा डिस्कशन जिसमें हमने पूरी तरीके से प्लांट के इंपॉर्टेंट पार्ट्स, रूट्स, उनके टाइप्स, प्लांट्स किस टाइप के हैं, हर्ब्स हैं, श्रब्स हैं, ट्रीज हैं, क्लाइंबर्स हैं, क्रीपर्स हैं, ये सारा डिस्कशन किया। लीव्स के बारे में भी बात की, लीव्स का जो वेनेशन है उसको भी डिस्कस किया। आगे आने वाले चैप्टर में हम एक फिजिक्स का डिस्कशन करेंगे जिसमें हम जॉइंट्स की बात करने वाले हैं बॉडी का, और जॉइंट्स के साथ जो एंगल है और लीवर है इसकी, और साथ ही में इसका कॉम्बिनेशन है बायो का, जिसमें हम मसल का कॉन्ट्रैक्शन एक्सपेंशन वो भी डिस्कस करेंगे।